हलो दोस्तों आखिर क्या वज़े है जो एक 17 साल की लड़की को सभी के साथ इंटिमेट होना पड़ता है इसकी क्या वज़े है यह स्टोरी देखने पर आपको पता चलेगा तो मूवी शुरू होती है और एरीला को एक बड़े पार्टी में दिखाया जाता है वह अपने दोस्त के साथ मस्ति कर रही होती है उसके दोस्त उसको जबरदस्ती ड्रिंक पिला देते हैं वह अपने दोस्तों से घर चलने को करती है पर वह और रुपने को करते है इसलिए व उसका फादर उससे कहता है चलो अपनी पैंट उतारो असल में वो एक पुलीस वाला था तभी उसकी माम वहां आ जाती है और कहती है यह क्या कर रहे है आप तो उसके फादर उसे चुप रहने को करते हैं असल में फादर को लग रहा था कि उसकी बेटी बाहर किसी के साथ और टीशर्ट फार देते हैं और घर के बाहर रोट पर खड़ा कर देते हैं और कहते हैं पांच बजे से पहले यार से हिलना नहीं अब अगली सुबह उसके फादर आते हैं और उसे फिर से परिस्मेंट देते हैं और कहते हैं तुम्हें एक मिनिट में बेट और पिलो पच्च करते हैं और पानी में साथ नहाते हैं. वापस जाते वक्त अरीला गारी ड्राइव करती है, तभी राज़ते में दो पथर होते हैं. उसकी मॉम गाडी पास कराने के लिए गारी से उतर जाती तभी एरीला का पैर ब्रेक से हटकर एक्सलेटर पर दब जाता है और गाड़ी उसके माम के उपर चड़ जाती है वो और उसकी छोटी बेहन किसी तरह उन्हें गाड़ी में लाड़ कर हस्पिटल लाते हैं तब ही उसके फादर का दोस्त एरीला से कहता है कि उसकी मौम कोमा में है और बहुत कम चांस है उसके बाहर आने की अब एरीला को अपने मौम को देख काफी गिल्ट फिल होता है अब अगले सीन में एरीला अपने फादर को सब सच बता देती है और उसका फादर उससे कहता है मैं इसके लिए तुमें कोई पनिशमेंट नहीं देना चाहता हूं तब अरिला कहती है मैं खुद इसके लिए अपना पनिस्मेंट ढून लोंगी तब उसका फादर उसे सट अप कहकर वहां से चला जाता है अब अगले सीन में वो अपनी पैंट फाड़ कर सड़क पर लिफ्ट मागने लगती है कोई इसे लिफ्ट नहीं देता है तब ही कुछ दिर बाद एक कार रुपती जिसमें चार लड़के थे वो अरिला को बीच में बिठा लेते हैं इसके बाद वो उनका नाम पूछते हैं तो अपना नाम माया बता कुए अब वो अरिला से गाना गाने को कहते हैं तो वो अपना टी सर्ट उतार देती है असल में वो थोड़ी मिंटली डिस्टर्ब हो गए थी इसके बाद चारो लड़के हैरान हो जाते है अब एक लड़का उसके प्राइवेट पार्ट को छूने लगता है पर तभी वो वो मेट सब्सकों कने लगती है और वो अरीला को वहीं उतारकर भाग जाते हैं अभ अरills को स्की होटी बेहन का कॉल आता है तो वह कहती है जब मौम को होसा आगा था मैं वापसte आधाना कि हमारी बात हुई है तब इसकी छोटी निचिएमारी से कहती है दैड आपको ढून लेंगे अरीला फोन काट देती है अब वो एक गाड़ी को देखती है और वहाँ से भागती है उसका पैर एक ट्रैप में फ़क जाता है तब ही गाड़ी से एक लड़का उतर कर आता है और पूशता है क्या आप ठीको वो कहती है मुझे किसी की हेल्प नहीं चाहिए अब वो लड़का ट्रैप से उसे छुड़ा देता है तब ही एरीला को गुशा आता है और वह उसे जाने को करती है तब वो उसे गाड़ी में बिठा लेते हैं और उसे अपने फार्माउस पर ले जाकर उसके जूते चिपकाने की कोशिस करता है अब अरीला उस लड़के से काम मांगती है तो लड़का करता है यहां का काम तुम्हारे बसका नहीं है तब अरीला लाइटर से अपने हाथ चलाने लगती है असल में वो प्रूफ करना चाहती थी कि वो कोई भी हाड़ काम कर सकती है इसके बाद वो लड़का उसे अपने फूलों के बगान में ले जाता है और उसे काम के बारे में समझाता है और कुछ काम से बाहर चला जाता है अब अलीला फ्रीजर रूम में जाती है जहां पर उस लड़के का दोस्त होता है अलीला उससे मदद मांगती है वह कहता है तुम ब्रेन से क्यों नहीं मदद मांगती हो तब वो कहती है ब्रेन इसमें कोई हेल्प नहीं कर सकता है और अपने टाप उतार देती है अब वो मना कर और कहता है वो यह सब नहीं कर सकता थोड़ा फोर्स करने पर वर मान जाता है और एलीला को पकड़ लेता है फिर कुछ ख्याल आता है और उसे छोड़ देता है और कहता है दोबारा ऐसा मत करना और उसे जाने को कहता है अब बेन आता है तो एलीला को फ्रीजर रूम से बाहर चलने को कहता है, वो उसे मना कर देती है, तब बेन भी अपने कपड़े उतार देता है और कहता है, मैं भी यहीं रहूंगा और हम दोनों यहीं फ्रीज हो जाएंगे, अब एरिला मान जाती है और वो उसे लेकर अपने घर आ जाता है, फिर कुछ देर बाद वो दोनों फिसकल हो जाते हैं फिर ब्रेन वहां से चला जाता है अब अगले सीन में एरिला के फादर को दिखाया जाता है जो कि बहुत परसान है क्योंकि उसकी वाइफ कोमा में है और एरिला घर से गायब थी अब एरिला की छोटी बहन मैसेस टाइप कर रही होती है तो उसके फादर करते हैं क्या तुम अरिला से बात कर रही हो तब बताती है अरिला तब तक वापस नहीं आएगी जब तक उसके मौम को होस नहीं आएगा अब अगले सीन में अरीला को फिर से लिफ्ट मांगते दिखाया जाता है और एक कार वाला उसे लिफ्ट दे देता है दूसरी तरफ उसके फादर उसे दूनने के लिए निकल जाते हैं उसके फादर अरीला का मोबाइल ट्रेक कराते हैं और उसी डिरेक्शन में जाने लगते हैं वहीं अरीला को वो आदमी जंगन में ले जा रहा होता है उसके फादर भी ढूंटे हुए उसी जग़ पहुच जाते हैं अब अगने शीर में अरीला अपने फादर को फोन करके फोन पाकेट में रख लिती है और कार वाले आदमी को अपने पीछे आने को करती है इसके बाद वह आदमी अरीला को पानी पिलाता है और उसे लिटा देता है और उसकी पैंट खोलने लगता है अरीला कहती है मेरा पहली बार है इसलिए वह काफी नर्वस थी वह आदमी कहता है पहली बार दर्द होता है पर फिर अच्छा लगता है और उसे किस करने लगता है वहीं यह सब सुन उसका फादर बहुत परसान होता है अब उसका फादर उसे खोजने लगता है और इधर कारिक्रम चालू होने वाला होता है अब उसके फादर को एक गाड़ कारवाला समझ जाता है और अलीरा को बाहर फे काड़ी स्टार्ट कर भाग जाता है फिर उसके फादर को रिलाइज होता है कि वह अरीला को अब कभी पनिस्मेंट नहीं देगा इससे बच्चों को मेंटली इफेक्ट भी पड़ सकता है अब अरीला हस्पिटल में अपने मॉम क के साथ होती है और यहीं पर मूवी समाप्त हो जाती है मूवी की स्टोरी अच्छी लगे तो लाइक शेर और सब्सक्राइब करना न भूले थैंक्स पर वाचिंग